Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके Laptop mein wifi ka option nahi aa raha hai, wifi connect करने का option नहीं दिख रहा है, तो उसको कैसे ठीक करें। तो दोस्तों अभी यहाँ पर देखिए टास्क बार में आपको नीचे wifi ka option मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर देखिए कहीं पर भी wifi ka option नहीं aa raha hai. यहाँ पर आपको छोटा सा wifi दिखता है या फिर ब्राउज़र दिखता है, उस पर क्लिक करके आप wifi connect कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर wifi ही नहीं आ रहा है, तो कैसे हम इसको ठीक कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है सेटिंग्स में। यहाँ पर आपको स्टार्ट बटन दिखेगा कोने में, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको सेटिंग्स मिलेगी, यहाँ सेटिंग्स पर क्लिक कर दीजिए। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग में आने का एक और तरीका है, यहाँ देखिए एक सर्च बार है, यहाँ से आप सर्च कर लीजिए सेटिंग्स। इसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करके आप सेटिंग में आ सकते हैं और यहाँ से आप क्लिक कर लीजिए network and internet. Network and internet में आने के बाद यहाँ पर देखिए आपको एक option मिलेगा ट्रबल शूट का, इस पर आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर इसको ट्रबल शूट हो जाने दीजिए, थोड़ा सा टाइम लेगा, देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर हम wifi सेलेक्ट कर लेते हैं, इसके बाद नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर देखिए ये प्रॉब्लम बता रहा है, तो यहाँ अप्लाई this fix पर क्लिक कर दीजिए। अब ये इसको सॉल्व करने लग जाएगा। तो देखिए ट्रबल शूट करने के बाद भी ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुआ। तो चलिए आगे हम देखते हैं क्या कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको एक option मिलेगा चेंज अडाप्टर option, इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने ईथरनेट और wifi आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं wifi को सेलेक्ट कर लेता हूँ, वायरलेस वाला, इस पर क्लिक कीजिए, माउस का राइट बटन दबाइए। फिर यहाँ पर आपको option मिलेगा डिसेबल का, यहाँ आपको डिसेबल वाले option पर क्लिक कर देना है। जब ये एक बार डिसेबल हो जाए तो इसको दोबारा से सेलेक्ट कीजिए, माउस का राइट बटन दबाइए और इसको इनेबल कर दीजिए। अब ये इनेबल हो जाएगा। इसके बाद भी अगर आपका wifi ka option यहाँ पर नहीं आ रहा है तो अब आपको क्या करना है, यहाँ देखिए एक option है wifi का, यहाँ आपको wifi वाले option पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको option मिल जाएगा wifi का। तो देखिए wifi ऑन है फिर भी यहाँ नीचे शो नहीं कर रहा है, तो आप इसको एक बार बंद करके इसको दोबारा से चालू कर लीजिए। लेकिन देखिए यहाँ पर अभी भी wifi ka option नहीं शो कर रहा है, तो इसके लिए लास्ट में आपको स्टेप बता देता हूँ। यहाँ मैं टास्क बार में जूम कर लेता हूँ। यहाँ देखिए टास्क बार में आपको एक छोटा सा एरो दिखेगा, यहाँ आपको एरो पर क्लिक करना है। जैसे आप इस एरो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको wifi का आइकन दिख जाएगा या फिर आपको छोटा सा ब्राउज़र दिखेगा। इसको आप खींच कर लाइए और टास्क बार में छोड़ दीजिए। इसके बाद देखिए यहाँ पर ये ब्राउज़र का आइकन आ गया। अब यहाँ ब्राउज़र पर क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पर देखिए आपको wifi ka option मिल जाएगा। अभी wifi बंद है तो यहाँ से आप क्लिक करके wifi को चालू कर सकते हैं और आसपास जितने भी नेटवर्क होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे।
और यहाँ से आप उस नेटवर्क को सेलेक्ट कर लीजिए जिसको आप कनेक्ट करना चाहते हैं। कनेक्ट ऑटोमेटिकली पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद ये कनेक्ट करना शुरू कर देगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। तो अगर आपके Laptop में wifi का option नहीं आ रहा है तो इस प्रकार से आप ठीक कर सकते हैं। अगर आपको कोई और सोल्यूशन पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं ताकि और भी लोगों की हेल्प हो सके। और अगर आपका कोई और प्रॉब्लम है तो वो भी कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, उसकी रिप्लाई देने की मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगा। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर से कर दीजिएगा।